सहारा मैरिज हॉल मुम्ब्रा का शानदार open wedding hall with natural environment है। चाहे आपकी शादी छोटी हो या बड़ी, हम आपके सपनों को हकीकत में बदल देंगे। In house decor, VIP lounge के साथ ample of parking, destination wedding, cottage, guest room, swimming pool जल्द ही अवेलेबल होने वाला है। वेरियस डिस्काउंट ऑफर, ज़रूरत के हिसाब से दोनों हॉल इंटरकनेक्ट कर सकते हैं। इजी कनेक्टिविटी के साथ best catering service, full fledge marriage hall with attractive package के साथ जो आपके बजट में सहारा मैरिज हॉल।
हाजी मोमिन और संदीप का झगड़ा हुआ था।
प्राइवेट पार्ट पर जो है लात मारी है।
भाई साहब, प्राइवेट पार्ट पे अगर मारो तो आदमी जगह पे नीचे बैठ जाएगा, उसको तुरंत हॉस्पिटलाइज करना पड़ेगा। लोग उनको रोड पे देख रहे हैं और वो बोलते हैं मैं हॉस्पिटल में एडमिट था।
कौन दो लोग हैं?
मुम्ब्रा में एक तो राजन किणे और रीदा राशिद। मतलब रेलवे की जगह में यूनियन वालों का लगा हुआ बोर्ड है, किसी की मालकी कैसे हो सकती है? अवार्ड साहब का फोटो लगा हुआ था, उन्होंने वो फोटो फाड़ दिए। कि नेता का बैनर कोई फाड़ेगा तो लोग चिढ़ेंगे, तो उसमें तू महीने में हो गई। इनको औरतें मार रही है वीडियो के अंदर, इनके ऑफिस में इन्होंने औरतों के साथ कुछ अश्लील हरकतें की।
सुपारी लेकर फा और एनसीपी का नाम वो ले रही हैं।
आपके पास सबूत है, आप साबित करो।
जितेंद्र आव्हाड का जो सर है वो बॉल के जगह पे लगाया गया और ये आप लोगों की तरफ से ही लगाया गया।
का फोटो निकाल के हमने वो बैनर बनाया। बैनर काटने के ऊपर इरफान सैयद को उठा के लेके जाके अपने प्लॉट पे मारा गया। इसको गुंडा प्रवृत्ति बोली जाती है।
मैं इस्लामुद्दीन खान और आप देख रहे हैं prahar times. मुम्ब्रा शहर में राजनीति काफ़ी गर्म है और एक दूसरे पर पोस्टर फाड़ने को लेकर मारपीट और वाद विवाद भी हो रहा है। हाजी मोमिन के साथ भी पोस्टर फाड़ने की वजह से मारपीट की गई है, ऐसा आरोप हाजी मोमिन ने लगाया है। और संघर्ष ऑटो रिक्शा यूनियन जो है उस पर भी आ, सवालिया निशान खड़ा की खड़ा किया है हाजी मोमिन ने। हमारे साथ बंटी नाइक मौजूद हैं, हम बात करेंगे उन्हीं से। बंटी भाई, आप लोगों की आ, संघर्ष ऑटो रिक्शा टैक्सी यूनियन है। बन जो हाजी मोमिन है, हाजी मोमिन का कहना है कि उन्होंने उनके पोस्टर के ऊपर आप लोगों ने अपना पोस्टर लगा दिया था, तो का उन्होंने कहा हटाने के लिए एक दो महीना हो गया नहीं हटाए। फिर नजीमुल्ला के जन्मदिन पर वो पहुँचे और आप लोगों का पोस्टर फाड़ दिए, जिसकी वजह से आप लोगों ने उनके साथ मारपीट की।
आ, नहीं, हम लोगों ने तो कोई मारपीट नहीं की है। क्या हुआ, वहाँ पे एक बैनर पहले से लोहे का बोर्ड लगा हुआ था स्टेशन पे। सभी रिक्शा वालों को कोई सूचना वूचना रहती तो वहाँ लगा दी जाती है, तो वो खाली पड़ा था, तो हमने उसके ऊपर हमारा बैनर लगाया, हमारी संगठन का हमारा हमने बैनर लगाया। और कुछ दिनों बाद बैनर लगाने के बाद ये जो हाजी मोमिन है, इनका मुझे फ़ोन आया है कि भाई वो बोर्ड तो मेरा है। मैं बोला रेलवे की जगह में यूनियन वालों का लगा हुआ बोर्ड है, किसी की मालकी कैसे हो सकती है? ठीक है अगर रहे तो क्या? तो बोले कि नहीं वो मैंने मेरे खर्चे से बनाया है। तो मैंने लतीफ़ भाई से बात किया जो हमारे यूनियन के पदाधिकारी है, तो उन्होंने बताया कि भाई ये मैंने और हाजी मोमिन जो है उन्होंने, हम दोनों ने पैसे लाकर ये सब बनाया हुआ बोर्ड था। रेलवे की भी इसमें अड़चन थी तो हमने वो बोर्ड खड़ा किया था। मतलब कोई बात नहीं, तो जिसका बोर्ड है तो उनसे मैंने पूछा कि भाई आपका बोर्ड है लेकिन आपका तो कुछ लगा नहीं है इधर, और ना ही यूनियन उतनी एक्टिव है उनकी। उस वक्त भी वही बात थी। तो मैंने बोला मैं मेरा बैनर लगा रहा हूँ, अगर आपको कुछ तकलीफ रहेगी, आपका कुछ बैनर लगाना रहेगा आप बोल देना, ऐसी कोई बात नहीं है, बैनर से कोई झगड़ा नहीं है। तो बोले ठीक है कोई बात नहीं करो। फिर उसके बाद में अचानक अभी उस वक्त तो वो मतलब आव्हाड साहब के साथ में थे, फिर बाद में उन्होंने आव्हाड साहब का साथ छोड़ दिया। अभी कैसा है वो बैनर उन्होंने आव्हाड साहब का फ़ोटो लगा हुआ था, हमारी संगठन के हमारे अध्यक्ष तो जितेंद्र आव्हाड साहब ही है, तो उनका फ़ोटो लगा हुआ था, उन्होंने वो फ़ोटो फाड़ दिए। जब आपको बैनर लगाना था उसके ऊपर तो आप बैनर लगा सकते थे, लेकिन ये फ़ोटो फाड़ना मतलब क्या है, आजकल मुम्ब्रा में एक दौर चल रहा है, किसी कोई पैसा दे रहा है तो उसको खुश करने के लिए आव्हाड साहब के ऊपर कुछ बोलो या आव्हाड साहब के बैनर फाड़ो। तो बैनर फाड़ के किसी की छवि आप ख़राब नहीं कर सकते हो। जो आदमी लोगों के दिल में बसा है वो तो बसा है, लेकिन उन्होंने बैनर फाड़ दिया तो उसकी वजह से क्या हो गया, उधर सब रिक्शा यूनियन वाले ना सभासद है तो तो चिढ़ेंगे ना, उनके नेता का बैनर कोई फाड़ेगा तो लोग चिढ़ेंगे, तो उसमें तू महीने में हो गई, धक्का बुक्की हो गई और फिर मामला पुलिस स्टेशन तक चला गया। फिर सीनियर साहब ने बोला कि जिसका भी बोर्ड रहेगा वो पहले अपने बोर्ड का हक साबित करो और फिर उसके ऊपर अपना बैनर लगाओ। तो तब से वो मामला वैसा पड़ा है। लेकिन हाजी मोमिन ने
हाजी मोमिन का कहना है कि संदीप के ऊपर उन्होंने एफआईआर कराया कि संदीप ने जो है उनके प्राइवेट पार्ट पर जो है लात मारी है और वो भर्ती थे शायद हॉस्पिटल में, ऐसा वो बता रहे हैं।
देखिए, हाजी मोमिन और संदीप का झगड़ा हुआ था, मतलब संदीप कार्याध्यक्ष है हमारी यूनियन का, तो अगर कुछ होता है तो वहाँ पहले तो वही हाजिर होगा, वो नहीं पहुँचता तो शायद मैं पहुँच जाता उस जगह पे। तो संदीप जगह पे पहुँचा और उधर जो भी है तू तू मैं मैं हो गए। उसके बाद मामला पुलिस स्टेशन गया। पुलिस स्टेशन में हाजी मोमिन ने उनकी कंप्लेंट की, हमने हाजी मोमिन की कंप्लेंट की, हमारे सदस्यों ने, और दोनों को समझा के पुलिस वालों ने यही बात बोली, सीनियर साहब ने भी ये बोला कि वाद मत करो, जिसका बोर्ड रहेगा वो अपना बोर्ड का हक साबित करो और उसके बाद बैनर लगाओ। ये बात बोल के सब पुलिस स्टेशन से निकल गए थे। फिर तीन दिन बाद किसी को लेके जाना, जो आजकल यहाँ के नेता बने हुए मुम्ब्रा में, उनको लेके जाना और वापस एक एफ I R उस वक्त दाखिल करना कि मेरे प्राइवेट पार्ट पे मुझे मारा गया है। तो भाई ये आपको तीन दिन बाद याद आया।
आप दो दिन बाद क्यों गए उधर कंप्लेंट करने के लिए? उसी वक्त आप क्यों नहीं बैठे कंप्लेंट करने को? उस वक्त आप वहाँ से हॉस्पिटल क्यों नहीं गए पुलिस स्टेशन से?
वो तो बोल रहे कि तीन दिन, दो दिन जो भर्ती थे हॉस्पिटल में, वहाँ से निकल के आए, फिर एफआईआर कराए।
वो वो दो दिन से कहाँ घूम रहे, वो जिनके साथ घूम रहे और जहाँ जहाँ जा रहे वो सब जगह का मिलेगा, क्योंकि मुम्ब्रा में घूम रहे हैं ना लोग, उनको रोड पे देख रहे हैं और वो बोलते हैं मैं हॉस्पिटल में एडमिट था। मेरी खुद हाजी मोमिन से बात हुई थी तो उन्होंने ये बोला था कि मेरे रिश्तेदार बाहर से आए हुए, वो हॉस्पिटल में एडमिट है, तो मैं उनको लेने गया हूँ, उनको देख के मैं आता हूँ और आपको मिलता हूँ। उनका कुछ दूसरा काम था मेरे से, तो हमारी कोई पर्सनल दुश्मनी नहीं है। लेकिन वो क्या करते, वो उसने बाद में ये भी बोला है कि रिक्शा का वो संगठन का कोई बात बता रहे, कोई सर्टिफिकेट लेके घूम रहे वो।
हाँ, बोले रजिस्ट्रेशन है, अगर रजिस्ट्रेशन होगा तो।
तो उन्होंने जो संदीप के ऊपर एफआईआर की है, जैसा वो बोल रहे कंप्लेंट की है उन्होंने संदीप के ऊपर, और ये जो रजिस्ट्रेशन का बता रहे, तो संदीप हमारी रिक्शा यूनियन का कार्याध्यक्ष है और हाजी मोमिन के लेवल तक जवाब देने के लिए हमारा संदीप सक्षम है। वो उनका जवाब, एफआईआर का जवाब भी संदीप उनको दे देगा, कोर्ट कायदे से दे देगा, क्योंकि झूठी एफआईआर हुई है वो। अगर उसी दिन करते तो ये सच्ची कंप्लेंट होती। बाद में दो नेताओं को लेके गए जो फिलहाल मुम्ब्रा की बागडोर संभालने के चक्कर में लगे हुए, उनको लेके जाके वो कंप्लेंट करना ये सही बात नहीं है। मैं एक्चुअली आपसे
तो आपका कहना है कि हाजी मोमिन दो लोगों को लेके गए थे कंप्लेन करने, कौन दो लोग हैं?
जी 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 ये मुम्ब्रा में एक तो राजन किणे और रीदा राशिद, ये दो लोग आजकल कहीं भी कुछ भी रहेगा तो अगर कंप्लेंट लेनी है तो पुलिस उसी वक्त लेगी ना। सीनियर साहब ने उस वक्त फैसला दे दिया था, उस वक्त फैसला दिया, दोनों को मंजूर हुआ, तब तक बात कुछ नहीं थी। दो दिन बाद इसको अचानक आ गया कि मेरे प्राइवेट पार्ट पे मारा गया है। भाई साहब, प्राइवेट पार्ट पे अगर मारो तो आदमी जगह पे नीचे बैठ जाएगा, उसको तुरंत हॉस्पिटलाइज करना पड़ेगा। या तो अगर तू कंप्लेंट भी देने गया है तो वहाँ से पुलिस स्टेशन से चिट्ठी लेके चले जाता कि मेरे प्राइवेट पार्ट पे लगा है। दो दिन बाद आपको याद आया आपका प्राइवेट पार्ट पे लगा है वो। तो ये सब सोची समझी साजिश है, लेकिन इसका जवाब वो संदीप देने के लिए सक्षम है, संदीप दे देगा। मेरा
रजिस्ट्रेशन पे सवाल उठाया।
रजिस्ट्रेशन पे सवाल उठाए तो वो एक सर्टिफिकेट लेके घूम रहे अपने हाथ में। तो मुम्ब्रा में सात आठ यूनियन है, कोई सर्टिफिकेट हाथ में लेके नहीं घूम रहा है। और जिसको लगता है कि संघर्ष यूनियन का सर्टिफिकेट नहीं है या कुछ माहिती नहीं है, रजिस्ट्रेशन नहीं है, तो माहिती अधिकार डालो, आपको पूरी माहिती मिलेगी। वो माहिती तो विद सर्टिफिकेट रहेगी ना। हम क्यों गले में सर्टिफिकेट डाल के घूमे? जिसको शक है वो जाके माहिती अधिकार से माहिती निकाल ले। मेरा आपको बोलने का मतलब ये था कि हाजी मोमिन साहब की बात का जवाब संदीप दे देगा, वो उस चीज़ के लिए वो सक्षम है। हाजी मोमिन ने एक बात बोला कि जितेंद्र आव्हाड साहब के कार्यकर्ता टूट रहे, वो हल्के कान के हो गए हैं और मैं उनको सलाह दे रहा हूँ। तो अब मैं हाजी नहीं बोलूँगा, तो मैं मोमिन भाईजान को ये बोलना चाहता हूँ कि तुम बोल रहे कि हमारी विचारों की लड़ाई है, तो जितेंद्र आव्हाड साहब के साथ तुम्हारे विचार कभी नहीं मिल सकते और तुम जो विचारों के आदमी हो उन विचारों के नेताओं के पास तुम पहुंच चुके हो, तो ये लड़ाई तुम सही जगह पे पहुंचे हो। तुम इस हमारे यहाँ नहीं रह, नहीं है वही अच्छा है। क्योंकि मैं आपको एक वीडियो दिखाऊंगा, ये हाजी मोमिन साहब की जो हरकतें हैं, सॉरी मोमिन भाईजान की जो हरकतें हैं, तो ये विचार हमारे भी नहीं है, हमारी पार्टी के नहीं है और ना ही हमारे आव्हाड साहब के हैं। ये हाजी मोमिन साहब क्या कर रहे हैं देखो, इनको औरतें मार रही है वीडियो के अंदर, इनके ऑफिस में। इन्होंने औरतों के साथ कुछ अश्लील हरकतें की, अश्लील बातें की, इसलिए इनको मारा गया है, रास्ते पे पीटा गया है। अगर इस हरकत के बाद आपको आव्हाड साहब अपने पास नहीं रखते हैं या आव्हाड साहब के संगठन में आप नहीं हो, तो ये हमारे लिए अच्छी बात है और सही बात है। ऐसे विचारों का आदमी हमारे साथ कभी नहीं रह सकता। तो और ये विचारों की लड़ाई है, तो हमारी विचारधारा अलग है। औरतों को सम्मान देना ये हमारा धर्म है, सभी का धर्म ये होता है। तो ऐसे लोग हमारे साथ नहीं रह सकते और इनके जिनसे ये विचार मिलते हैं वो लोगों के पास ये पहुंच गए। तो ये मुम्ब्रा के कुछ विक्षिप्त विचार वाले लोग हैं जो एक हो रहे हैं आहिस्ते आहिस्ते, ज़्यादा नहीं है लेकिन ये झुंड जमा होगा, तकलीफ तो कुछ नहीं देगा लेकिन मुम्ब्रा को समझ जाएगा कि गंदगी एक तरफ हो चुकी है, बस यही बात है।
अच्छा, इसके अलावा रीदा राशिद ने भी आरोप लगाया कि जो इरफान सैयद ने बैनर फाड़ा वो जो है सुपारी लेकर फाड़ा और एनसीपी का नाम वो ले रही हैं।
देखिए, रीदा राशिद मैडम को पहले तो ये मालूम होना चाहिए कि इरफान को जो मारा गया है, इरफान सैयद को, मनसे का कार्यकर्ता है, कार्यकर्ता किसी भी पक्ष का हो उसको मारना नहीं चाहिए, उसको उसका सम्मान दे दो। दूसरी बात, जो मार रहे वो सिकंदर है, उसके अंदर बादशाह है, उसके बाद वो अच्छू है। सिकंदर रीदा राशिद मैडम के साथ उनका कार्यकर्ता, उनका निकटवर्ती, अच्छू राजन किणे साहब का निकटवर्ती। अगर ऐसे लोग ये काम कर रहे, मार रहे, तो उसका निषेध करना चाहिए। उनका नाम नहीं ले रहे, वो बोल रहे कि हाँ ये मारना अच्छी बात नहीं। अरे अच्छी बात नहीं है, आप इरफान सैयद को किसी ने सुपारी दिया ऐसा आप बोल रहे हो, अरे लेकिन इरफान सैयद को मारा किसने, आप उसके ऊपर बात करो, उनको आप सवाल क्या करते हो और ये जवाब किस चीज़ का देते हैं। और दूसरी बात, अगर मारने का किसी ने प्लानिंग किया है, वो बैनर फाड़ने के लिए किसी ने पैसा दिया है, तो फिर वो आप सब बोलते हो कि मेरे पास सबूत है, मैं दिखा भी सकती हूँ, तो ऐसे मत करो, आप सबूत लाओ, दिखाओ, लोगों को गुमराह मत करो, मैं दिखा सकती हूँ, दिखा दो, आपके पास सबूत है, आप साबित करो। अगर आप साबित करते हो तो जिसने ये करने को बोला है उसके खिलाफ हम भी रहेंगे। बैनर फाड़ने की हमारी भी वो नहीं है, क्योंकि मेरे भी बैनर फाड़े गए थे गणपति के दिनों में, गणपति के गणेश चतुर्थी के दिनों में मेरा पुलिस स्टेशन के पास भी बैनर फाड़ा गया था, और वो किसने फाड़ा ये तो जग जाहिर है, सबको मालूम पड़ गया। लेकिन क्या है, बैनर फाड़ने के ऊपर से मारामारी करना ये हमारा तरीका नहीं है। आपने बैनर फाड़े, हमने बैनर फाड़ा है, संशयित आरोपी को हमने पुलिस
आप बोल रहे हो बैनर फाड़ने पे मारपीट का तरीका ये आपका नहीं है, तो हाजी मोमिन को तो भी तुम्हारे बैनर फाड़ने पे आप लोग।
झूठा कम जिस दिन देखो हाथापाई हुई वो लोग की मुंह मारी हो गई और उसके ऊपर से वो दोनों पुलिस स्टेशन चले गए। दोनों सही सही पुलिस स्टेशन गए, दोनों का वाद पुलिस वालों ने मिटाया। अगर उस वक्त हाथापाई हुई रहती और किसी को मार लगा होता तो पुलिस भी ऐसी नहीं छोड़ देती। वो पुलिस है, पुलिस ने देखा कि किसी को मार तो नहीं लगा है, ये लोग की ऐसी मुंह मारी हुई थी, तो भाई आप लोग आपस में हाथापाई मुंह मारी कुछ करोगे नहीं, जिसका बोर्ड मालकी रहेगा वो उसके ऊपर बैनर लगाएगा, ये फैसला दिया। इसके दो दिन बाद उनका प्राइवेट पार्ट सूझ जाता है। तो भाई इनकी हरकतें देखो आप, इनको औरतें मारती है, इनके पचास लफड़े रहते हैं, तो ऐसे आदमी को कोई भी पीटेगा तो उसको तो बहाना मिला है, भाई मुझे संदीप ने ही मार दिया। दो दिन बाद कैसे प्राइवेट पार्ट पे इनको इफेक्ट आ गया।
एक बात ये बताइए कि एक बैनर लगाया गया मुम्ब्रा और कलवा में, जिसपे नजीमुल्ला बैटिंग कर रहे हैं और जितेंद्र आव्हाड का जो आ, सर है या फेस चेहरा कहें वो बॉल के जगह पे लगाया गया और ये आप लोगों की तरफ से ही लगाया गया, तो क्या इसका उद्देश्य था लगाने का?
हम्म तो क्या है,
क्योंकि वो उस बैनर में जो लगाया गया वो बैनर, तो वो ऐसा लगाया गया कि संपत्ति दिखाने के लिए कि मुम्ब्रा शहर के लोग देखेंगे कि नजीमुल्ला का अत्याचार जुल्म कितना हो रहा है, आव्हाड साहब को बैट से मार रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं वो बैनर आप पर ही उल्टा पड़ गया, आप लोगों की ही शहर में इंसल्ट होने लगी।
नहीं नहीं क्या है, देखो जिनको वो मैसेज है तो मैसेज जिसको समझ में आता है वो उसको जैसा लेना है वो ले लेते हैं। अभी वो बैनर सबसे पहले वहाँ थाना में लगा हुआ था जहाँ नजीब मुल्ला ने टूर्नामेंट रखी थी और ये उनका बनाया हुआ बैनर था, उसका फ़ोटो निकाल के हम हमने वो बैनर बनाया। क्यों? क्योंकि भाई तुम इतने गुरूर में हो या तुम्हारे कार्यकर्ता, मैं ये नहीं बोलता क्योंकि नजीब मुल्ला का फ़ोटो कोई भी वापर सकता है, कि तुम्हारे कार्यकर्ताओं को तुमने ऐसी छूट दी है खुली कि तुमने ये बताया कि बैट से मैं मुंडी मार रहा हूँ। तो यही जो ये विक्षिप्त प्रवृत्ति है ना, गुंडा प्रवृत्ति, ये प्रवृत्ति आपको यहाँ दिखाई देगी। वहाँ उन्होंने वो बैनर लगाया, एक एक स्टेडियम में वीडियो चल रहा है जिसके अंदर वो लड़का सेल्फी लेने जा रहा है तो नजीब मुल्ला खुद उसको मार रहा है जोर से। उसके बाद में यहाँ पे एक पत्रकार को मारा गया उनकी रैली में, मत वहाँ पत्रकार को मारा गया। उसके बाद बैनर काटने के ऊपर इरफान सैयद को उठा के लेके जाके अपने प्लॉट पे मारा गया। इसको गुंडा प्रवृत्ति बोली जाती है। तो ये जो प्रवृत्ति है ना, इसके खिलाफ वो बैनर लगाया था कि तुम ये जो प्रवृत्ति दिखा रहे हो ये तुम्हारा घमंड है और ये घमंड जनता तोड़ेगी, ये दिखाया गया उसमें।
लेकिन लेकिन बैनर फिर निकाल क्यों दिया गया?
नहीं नहीं क्या हो गया, हाँ उसके मेरी बात हुई, नहीं रात में निकाला नहीं गया।
लगाया गया रात में ही और रात में ही निकाल दिया गया। ऐसा बताया जा रहा कि ये बैनर लगाया गया नजीमुल्ला के खिलाफ, लेकिन ये जो है कहीं ना कहीं उल्टा हो गया। आप लोगों की इसमें जो है वो होने लगा शिकायत।
नहीं, एक ही बैनर निकला यहाँ का, मैं बताता हूँ आपको, ठाकुरपाड़ा में।
नहीं, kalwa में भी निकाल दिया गया था ना,
हाँ, तो ये क्या हो गया, इधर बैनर लगा है तो पुलिस को ये था कि ऐसे बैनर देख के जो आव्हाड साहब के समर्थक है वो कहीं भड़क नहीं जावे। जैसे आप बोल रहे कि सिंपैथी के लिए, तो आदमी जिसको अभी मेरे जैसा कार्य करता रहेगा तो वो तो भड़क जाएगा कि ये क्या लगा है, लेकिन वो क्या दिखा है, उसमें मैसेज क्या दिया है वो समझना चाहिए।
वो उल्टा हो गया था ना,
नहीं, उल्टा कुछ भी नहीं हुआ। जिसकी उल्टी सोच है वो उसको उल्टा ही लेगा। जैसे मुम्ब्रा में आजकल ये दिखाई जा रहा है उल्टा कि जितेंद्र आव्हाड ने कुछ काम ही नहीं किया।
उल्टा दिखाई दे रहा था ना वो।
जहाँ कुछ गलत होता है तो ये जितेंद्र आव्हाड ने किया, और जहाँ कुछ काम हो रहा है तो नहीं नहीं जितेंद्र आव्हाड ने कुछ नहीं किया। अरे एक आदमी या तो कुछ कर सकता,
यहाँ यहाँ पुलिस ने कहा कि जितेंद्र आव्हाड के समर्थक हैं तो वो उनको गुस्सा आ जाएगा, लेकिन जब उनके समर्थक ही लगाए हैं तो गुस्सा कैसे आ जाएगा?
वो कंफ्यूजन हो गया, वो जो लगा हुआ था ना, हाँ
वही तो मैं बोल रहा हूँ, कंफ्यूज हो गए। बैनर आप लोग ठीक से बना नहीं पाए उसको, क्या बनाना था पूरी तैयारी नहीं कर पाए।
नहीं नहीं बनाने का नहीं है, इसीलिए बोला गया है कि सोच बदलो तो मुम्ब्रा बदलेगा।
सोच बदलो अलग बात है, लेकिन आप लोग बराबर उसको सोच समझ के बना नहीं पाए।
बिल्कुल नहीं, वो बराबर लगा हुआ है। उसने वो जो बैनर था ना, लोगों को ये नहीं पता कि वो बैनर एक स्टेडियम में नजीब मुल्ला के यहाँ पहले लग चुका है। वो बैनर का फोटो डाला गया है कि भाई ये अगर तुम्हारा घमंड है कि तुम बैट से जितेंद्र आव्हाड का सर उड़ा रहे हो।
कैसा कैसा सुनिए सुनिए, नजी
और दूसरी बात मैं आपको बता दूं, इसका समर्थन भी किया है किसने, राजन किणे ने। वो बोलता है अब तो वो सिक्स राजन की नहीं हुआ, वो नजीब मुल्ला ही सिक्स मारेगा, ये करेगा। अरे ये कौन सा प्रवृत्ति है, किसी का मुंडी बैट पे लगा देने का।
वो नजीब मुल्ला सिक्स मारते हुए जो है, नजीब मुल्ला ने खुद वहाँ लगाया, ठीक है, लेकिन आपने उन्हीं का बैनर उठा के आप खुद लगा दिए ना, तो वो उल्टा हो गया ना।
हमने ये बताया है कि ये क्या बैनर वहाँ पे लगा हुआ है, तो इस तरीके का बैनर लगाना ये गुरूर है, और ये तुम्हारा गुरूर ये जनता तोड़ेगी, ये बताया गया है।
तो राजन किणे का कहना है कि जनता जो है वो तो तोड़ेगी और नजीब मुल्ला ही सिक्स मारेंगे।
ये ना, ये कौन सी दौड़ में दौड़ रहे मुझे नहीं पता। इनको आमदार बनना है, राजन किणे को भी, नजीब मुल्ला को भी। तो राजन किणे नजीब मुल्ला का स्वागत कर रहे और नजीब मुल्ला राजन किणे का स्वागत कर रहे। तो ये दोनों पार्टनर पार्टनरशिप में आमदार बनेंगे या क्या करेंगे मुझे नहीं पता। अब इस चढ़ावड़ में ये लोग को एक चीज़ पता है कि यहाँ आमदार बनना है तो हमको जितेंद्र आव्हाड के सामने खड़ा होना है। तो बस खुद अकेले काबिलियत नहीं है किसी एक की, तो इसका उसका समर्थन ले रहे, इसकी उसकी साथ लेके चल रहे। लेकिन इनको ये नहीं मालूम है कि ये एक दूसरे के साथ इनको एंड में भारी पड़ेगी, टॉस उड़ाना पड़ेगा, आप कौन खड़ा रहेगा। तब वही फिर बोलेंगे जैसे दो हज़ार सत्रह में बोल रहे थे कि आव्हाड साहब की विकास की गंगा देखकर हम लोग राष्ट्रवादी पार्टी में आए, फिर वापस बोलेंगे नजीब मुल्ला गुंडा है, हमको नजीब मुल्ला नहीं चाहिए मुम्ब्रा में, मुझे उस वक्त उसने वोट नहीं दिया था वो। और ये नजीब मुल्ला बोलेगा मुझे राजन किणे ने उस वक्त वोट नहीं दिया था, मुसलमानों का कैंडिडेट बनने नहीं दिया महापौर। यही बातें लोग वापस विरोधी होएंगे तो फिर यही बातें करेंगे।
तो यानी तो यानी चुनाव आते आते फिर डगमग हो गए सब,
कंफर्म डगमग होगा, क्योंकि चुनाव
कौन किधर जाएगा फिर?
कोई किधर भी जाएगा, आव्हाड साहब मुम्ब्रा से कहीं नहीं जाएगा, ये हमको पता है। बस बाकी ये इधर उधर हो जाएंगे।
तो ये लोग किधर जाएंगे अगर होंगे तो? लेकिन उनका भी कहना है कि वो जो है कहीं नहीं जाएंगे, चुनाव लड़ेंगे।
मुझे तो लगता है नहीं रहेंगे इधर ही, मुम्ब्रा के रहवासी है, कहाँ जाएंगे, बस देखते रहेंगे, वापस और पाँच साल का इंतज़ार करेंगे, फिर नई रणनीति लाएंगे। वो एक पिक्चर में दिखाते ना, कोई गुंडे को मा-, गुंडा है जिसको हीरो खड़ा रहता है, हीरो को मारने के लिए एक गुंडा आ जाता है गली का, उसको हीरो मार देता है, तो वो बोलता है तू इधर ही रुक, मैं फलाना भाई को बुला के लाता हूँ। वो फलाना भाई को भी हीरो मार देता है, तो बोलता है रुक मैं ढिमका भाई को बुला के लाता हूँ। तो ये, ये लोग का चल रहा है, ये लोग के खुद के अंदर दम नहीं है। अगर ये पच्चीस साल से राजनीति में मुम्ब्रा में, इससे पहले से भी मुम्ब्रा के ये लोग नागरिक है, गांव वाले यहाँ के, अगर ये जनता के लिए सही में कुछ करते तो बाहर से किसी को मसीहा की तरह आके ये सब काम करने नहीं पड़ते। यहाँ बड़े-बड़े नेता हुए, नईम खान हो गए, सुभाष भोईर हो गए, राजन किणे हो गए, तो ये लोग कहाँ है? कुछ किए इन्होंने मुम्ब्रा के लिए? आज जब कोई आके कर रहा है तो इनकी ज़मीन हिल रही है, इनको कोई सलाम करने इनके ऑफिस पे नहीं जाता है, इनको कोई दादा भाई बोलने वाला नहीं बचा। लोगों में एक आज़ादी का माहौल आ गया है, तो इनको लगता है कि नहीं ये माहौल ख़त्म करो फिर से हमारे को सलाम करने आओ, तो इनको कोई सलाम नहीं करेगा। ये डगमगाएंगे, यहाँ वहाँ हो जाएंगे, आव्हाड साहब वहीं रहेंगे, क्योंकि वो लोगों के दिल में, तुम बैनर फाड़ो या उनके लिए कुछ बुरा बोलो, लोगों को सब पता है। आजकल गूगल पे भी सब जानते हैं, सब कनेक्टेड है आपस में, सब ठीक होगा, सब आव्हाड साहब के साथ में ही है। और ये जो मोमिन ने बोला है भाईजान ने कि वो कार्यकर्ता जा रहे, साहब हल्के कान के हो गए, साहब हल्के कान के नहीं है, साहब बहुत नाजुक दिल के, उन्होंने जो भी उनको जाके बोलता है वो मान लेते। जैसा उन्होंने एक इंटरव्यू में भी बोला कि राजन किणे की बातों में मैं आ गया और मैंने उसको चांस दे दिया, उनको टिकट दे दी और उसका मुझे भुगतान करना पड़ रहा है। तो बस ठीक है, अगर आदमी अच्छा है तो उसकी अच्छाई का किसी ने गलत फ़ायदा उठाया है तो ठीक है, उसका जवाब वक्त दे देगा।
तो आपने सुना कि बंटी नाइक थे जिन्होंने बताया कि राजनीति यहाँ पर जिस तरह से हो रही है, बैनर फाड़ने को लेकर एक दूसरे लोग सामने आ रहे हैं, लेकिन आने वाले समय में जो है काफ़ी उथल-पुथल और देखने को मिल सकती है।